आज हम बेटा डिस्कस करेंगे आईपीआर। आईपीआर का फुल फॉर्म है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। प्रॉपर्टी मतलब होता है संपत्ति। एक होता है फिजिकल संपत्ति, जमीन जायदाद मकान दुकान, और एक होता है बौद्धिक संपत्ति। तो बौद्धिक संपत्ति को हम इंटेलेक्चुअल कहते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। इंटेलेक्चुअल मतलब होता है बुद्धिमानी, बुद्धिमत्ता, आपका इंटेलिजेंस। ठीक है, तो इंटेलिजेंस बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आपके दिमाग में कोई आइडिया आया, आपने कोई मशीन बनाई, आपने कोई ड्रामा लिखा, आपने कोई सॉन्ग कंपोज किया, तो आपके दिमाग की क्रिएटिविटी है ना। आपने रात भर जग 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 के अपनी आँखें डार्क सर्कल्स बढ़ा बढ़ा के नई कुछ खोज की है, तो वो आपका खुद का होना चाहिए। कल को उसको कोई चोरी कर ले तो मतलब क्या। तो मार्केट में तो फिर कोई भी व्यक्ति नया कुछ खोजने की कोशिश ही नहीं करेगा, उसको कोई फायदा नहीं किसी प्रकार का। तो जो कोई वैज्ञानिक इतनी मेहनत करके किसी बीमारी का इलाज ढूंढे, उसको फायदा भी तो मिलना चाहिए ना, उसको नेम फेम मिलना चाहिए, उसकी पॉपुलैरिटी सोसाइटी में बढ़नी चाहिए। और यदि नहीं बढ़ती है तो क्या मतलब उसकी खोज करने का, है ना। पहले के लोगों में इंसानियत थी, वो बिना किसी पेटेंट के, बिना किसी कॉपीराइट एक्ट के भी समाज को कुछ देने की क्षमता रखते थे। पर आज के लोग तो बड़े लोभी और लालची है, है ना। फार्मास्यूटिकल कंपनी 300 करोड़ रुपए खर्च करती है, क्यों करती है? ताकि उनको पेटेंट मिल जाए और वो दवाई बेच के अच्छा खासा मोटा मुनाफा कमाए, है ना। एक हिसाब से ये अच्छा भी है, कम से कम जो पेशेंट मर रहे हैं बीमारी से उनको इलाज तो मिल जाता है, है ना। तो आईपीआर क्या होता है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। ठीक है, इसी में हम पढ़ते हैं Patent Act कब आया था? 1970 में आया था। ठीक है, इसमें हम ट्रेड सीक्रेट के बारे में पढ़ते हैं, है ना। और आपका patent, copyright, GI tag, GI को हम जियोग्राफिकल इंडिकेशन कहते हैं। ठीक है, तो ये जो पेटेंट है ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का किया जाता है। ठीक है, इसमें ऑनरशिप दी जाती है, ऑथरशिप दी जाती है। आपका आइडिया, आपकी क्रिएटिविटी, आपका कोई क्रिएशन है, आपने कोई मशीन बनाई है, कोई प्रोसेस डेवलप की है, ठीक है, तो उस पर आपको पेटेंट मिल जाता है। ठीक है, तो फिजिकल प्रॉपर्टी की यदि हम रजिस्ट्री करा ले तो वो हमारी हो जाती है, लेकिन यदि हमने किसी आइडिया या किसी स्क्रिप्ट की या किसी ड्रामा की हमने यदि कॉप उसका उस पर पेटेंट करवा लिया तो वो हमारा हो जाता है। ठीक है, फिर हमारे परमिशन के बिना उसको कोई यूज नहीं कर सकता। अब आईपीआर के फायदे क्या है? ये ह्यूमन की परफॉर्मेंस को बढ़ाता है। मतलब मनुष्यों में कंपटीशन पैदा होता है कि हम कुछ नया ढूंढेंगे, हम पेटेंट लेंगे, ताकि हमारी आने वाली सात पीढ़ी बैठ के दोनों हाथ से खाए तो भी खत्म ना हो, इतना पैसा मिलता है। ठीक है, आपने देखा होगा लोगों ने, ये वैज्ञानिकों ने ऐसी ऐसी खोजें की हैं कि उनकी आने वाली पीढ़ियाँ बैठ के खाती हैं रॉयल्टी। ठीक है, निकोला टेस्ला बहुत बड़े साइंटिस्ट हुए, आपने नाम सुना होगा। इतने जबरदस्त साइंटिस्ट हुए, उन्होंने इतने इन्वेंशन किए कि क्या बताएँ।
ठीक है। निकोला टेस्ला बहुत महान साइंटिस्ट है, मेरे रोल मॉडल है वो। ठीक है, निकोला टेस्ला के बारे में कभी आप पढ़ना। ठीक है, उन्होंने, हाँ टेस्ला कार आती है, उन्होंने ऐसी ऐसी खोजें की है बेटा, उसके आधार पे लोगों ने बहुत बहुत सारी चीजें इन्वेंट की है। तो निकोला टेस्ला बहुत महान वैज्ञानिक थे और उनका नेचर भी बहुत अच्छा था। बहुत मतलब ह्यूमैनिटी से भरे हुए थे वो। मतलब कभी भी ग्रीड के लिए, पैसों के लिए काम नहीं करते थे। ठीक है। समाज को कभी भी नुकसान पहुँचाने के लिए उन्होंने कोई खोज नहीं की। हालाँकि ये बात अलग है, उनकी खोजों के आधार पे लोगों ने <laughs> ऐसे ऐसे काम किए जो समाज को डैमेज कर रहे हैं, पर उनकी ऐसी चाहत नहीं थी। ठीक है, तो बहुत अच्छे इंसान थे निकोला टेस्ला। ठीक है, तो वैज्ञानिक क्या करते हैं, पूरे जीवन भर खोज करते हैं। थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब बनाया, दस हजार बार फेल हुआ वो। उससे पूछा कि भाई आप इतनी इतना फेल हुए, आप कभी आपने हार क्यों नहीं मानी? तो उसने कहा कि नौ हजार नौ सौ निन्यानवे ऐसे तरीके थे जिनसे बल्ब नहीं बनता था, बस इतना सा डिफरेंस था, और जो दस हजारवा तरीका था उससे बल्ब बनता है। तो बोले बस प्रयास करते रहो, सफलता तो मिलती है है ना। कुएँ के कॉर्नर पे जो घिरनी लगी होती है ना लोहे की, उस पे से रोज रस्सी आती जाती है, कुएँ से हम पानी खींचते हैं। अब तो आपने शायद देखा भी नहीं होगा। <laughs> है ना। तो वो जो लोहे की घिरनी होती है उसमें निशान पड़ने लगता है। ठीक है। तो करत करत अभ्यास जड़मति होत सुजान, जड़ भी सुजान हो जाता है। ठीक है, पत्थर में भी जान आ जाती है यदि इंसान अभ्यास करे तो। एक पत्थर में इंसान की श्रद्धा जान डाल देती है। ठीक है। तो ये जो आईपीआर है ये ह्यूमन के पोटेंशियल को बढ़ाता है, उसकी परफॉर्मेंस को बढ़ाता है, उसको मोटिवेट करता है कि भैया कुछ नया कर, कुछ नया ढूंढ, समाज में कोई प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व कर, आसपास यदि कोई समस्या नजर आती है तो उसका समाधान ढूंढ, तू तेरे दिमाग को चला, है ना। खोपड़ी को चलाने के लिए मोटिवेट करता है। और इकोनॉमिक बेनिफिट भी देता है साहब, ढूंढो और पैसा कमाओ, है ना। रिकग्निशन मिलता है, नाम होता है, फेम होता है, पेपर में फोटो आएगा, अरे इन्होंने तो ये कर लिया, उन्होंने तो वो कर लिया, है ना। और इससे क्या है, व्यक्ति की क्रिएटिविटी भी इंप्रूव होती है, सोशल बेनिफिट्स भी है, समाज की समस्या का समाधान मिलता है ना, तो सबको एक तरफ से फायदा है। ठीक है, विन विन सिचुएशन है, ना तुम जीते ना हम हारे, ना हम हारे ना तुम जीते, दोनों जीते। ठीक है। तो ऐसा है भैया हमारा आईपीआर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। ठीक है। अब ये फर्स्ट टाइम कब आया था? 1974 में। वेनिस नाम की एक कंट्री है, ठीक है, तो वेनिस नाम की कंट्री ने इस कॉन्सेप्ट को लाया था 1474 में, तो बहुत पहले ही आ गया था। भारत में कब आया? 1970 में। फिर इसमें अमेंडमेंट किए गए, सुधार किए गए, तो उसमें सुधार के बाद में 1999 में आया, 2002 में आया और 2003 में फिर से इसमें सुधार किया गया।
ठीक है। फिर उसके बाद में 2011 में डिजाइन एक्ट आया। डिजाइन एक्ट जैसे कोई वॉशिंग मशीन के अंदर का जो ड्रम रहता है, वो हर कंपनी उसकी डिजाइन करती है कि भाई कपड़े कैसे अच्छे से धुले जा सकते हैं, और फिर उसको पेटेंट करवा लेती है। तो जो डिजाइन आपको वर्लपूल के पास मिलेगा वो एलजी के पास नहीं मिलेगा, ठीक है, वो आपको बुश के पास नहीं मिलेगा, है ना, वो आपको गोदरेज के पास नहीं मिलेगा। तो हर कंपनी का अपना डिजाइन पेटेंट होता है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं डिजाइन एक्ट। तो ये 2011 में आया था आपका, ठीक है, और सॉरी 1911 में आया था डिजाइन एक्ट। और ट्रेडमार्क एक्ट भी आया था। ट्रेडमार्क एक्ट पहली बार उन्नीस सौ अट्ठावन में आया था, फिर इसमें अमेंडमेंट हुए दो हजार उन्नीस सौ उन्नीस में, 2003 में, मतलब सुधार किए गए और उसको फिर से मतलब लॉन्च किया गया। तो ट्रेडमार्क में क्या होता है, आपने देखा होगा जो लोग बिजनेस करते हैं उनका एक ट्रेड का मार्क होता है, है ना। आपने देखा होगा हर चीज का एक लोगो होता है। कोका कोला का लोगो है बेटा, है या नहीं है? लिमका का लोगो है, है ना, माजा का लोगो है, ताजे आम का मजा, ठीक है। कॉपीराइट एक्ट आया था उन्नीस सौ सत्तावन में, फिर इसमें अमेंडमेंट हुए उन्नीस सौ तिरासी, चौरासी, बयानबे, चौरानवे, सुधार होते ही चले गए और जो भी उसके लूप होल्स से कमियाँ थी उसको दूर किया गया। जीआई टैग है ना, जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ये 1999 में आया था, ठीक है। अब ये जीआई टैग में क्या होता है बेटा, जैसे कड़कनाथ मुर्गा है, बनारसी साड़ी है, बीकानेरी भुजिया है, है ना, कोल्हापुरी चप्पल है, ये सब जीआई टैग है। मतलब किसी पर्टिकुलर भौगोलिक रीजन में ये डेवलप होते हैं। कड़कनाथ जैसे एमपी में ही पाया जाता है। काफी लंबा केस चला, छत्तीसगढ़ से हमारी लड़ाई हो गई, छत्तीसगढ़ गढ़ बोलता मेरा मुर्गा, एमपी बोलता मेरा मुर्गा, कोर्ट में केस चला गया। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दे दिया कि ये मुर्गा मध्य प्रदेश का है। तो मध्य प्रदेश वाले खुश हो गए, उन्होंने गर्दन काट के मुर्गा खाना शुरू कर दिया, कड़कनाथ मुर्गा। ठीक है, बहुत न्यूट्रिशियस होता है कड़कनाथ, काला मुर्गा दिखता है ये। तो ये है हमारा जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ठीक है। फिर आया नेशनल बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट तो 2003 में। ये एक्ट क्या है भैया, जो स्पीसीज विलुप्त होते जा रही है, इंसान मानव कृत्य कुछ ऐसे कर देता है कि जिससे पशु पक्षियों को नुकसान पहुँचता है। अब आपने देखा होगा गरुड़ पक्षी, है ना, ये नजर नहीं आते, जटायु ने अपना बलिदान दे दिया था, ठीक है, सीता माता को बचाने के चक्कर में। तो गरुड़ पक्षी अब नजर नहीं आ रहे, गौरैया चिड़िया विलुप्त हो रही है, कहीं कहीं से कौवे भी विलुप्त हो रहे हैं, है ना। अब लोग श्राद्ध में कौवों को बुलाते हैं तो कौवे आ नहीं पाते हैं ही नहीं। इंसान इतने फर्टिलाइजर यूज कर रहा है, वही पक्षी खेत में चर रहे हैं और उससे वो मर रहे हैं। तो पक्षियों की प्रजातियाँ विलुप्त हो रही है। अब किसी स्पेसिफिक रीजन में यदि कोई पक्षी बेचारा रह रहा है तो इंसान उसको शांति से प्रेम मोहब्बत से रहने दे। तो इसलिए ये एक्ट आया है कि भाई उनको सुरक्षा दी जा सके, है ना, और पता चले कि कौन सी प्रजाति कहाँ से उपजी है और कहाँ पर है अभी वो, और उसको बचा के रखा जाए।
है ना। जैसे मेहमद नाम का जो हाथी था वो विलुप्त हो गया साहब, क्या करें, ध्यान ही नहीं दिया किसी ने। तो भाई कोई भी जीव की प्रजाति विलुप्त ना हो, कोई पशु पक्षी विलुप्त ना हो, है ना, तो उनकी देखभाल करना है। तो ये है आपका national biological diversity act. Trade secret का फॉर्मूले एक होता है आपका फॉर्मुलेशन को आप सीक्रेट भी रख सकते हो, जैसे कोका कोला ने रखा है। कोका कोला में क्या डालती है कंपनी ये किसी को नहीं पता है, जबकि ये नियम है कि आप प्रोडक्ट में जो डालोगे आपको मेंशन करना पड़ेगा कि हमने प्रोडक्ट में डाला क्या है साहब। लेकिन कोका कोला से आप पूछ नहीं सकते क्योंकि उन्होंने ट्रेड सीक्रेट लेके रखा है। मतलब हमारा जो कंपोजिशन है, हमारा जो फॉर्मूला है, हम किसी को नहीं बताएँगे कि हमने कैसे कोका कोला बनाई है, बस पीने से मतलब रखो। आम खाओ, गुठलियाँ गिन मत लेना कभी, आम का आनंद लो बस, ठीक है। तो ये होता है ट्रेड सीक्रेट। ये है कोका कोला के पास में। किसी को पता है कोका कोला में क्या डला होता है? नहीं पता होगा, ठीक है। तो इनका ट्रेड सीक्रेट है। आपने जैसे कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म से कोई कोई स्टेनिंग टेक्निक डेवलप की है या कोई सेल लाइन डेवलप किया है, तो इन सबका आप ट्रेड सीक्रेट ले सकते हो। या आपने कोई कल्चर मीडिया तैयार किया है किसी ऑर्गेनिज्म के लिए, ठीक है, तो ये आपको ट्रेड सीक्रेट मिलता है और ये अनलिमिटेड टाइम के लिए दिया जाता है। एक बार मिल गया तो मिल गया, कोका कोला ने एक बार ले लिया तो ले लिया, जीवन भर की फुर्सत। अब पेटेंट की बात करें तो पेटेंट पंद्रह से बीस साल के लिए मिलता है। दवाई की कंपनियाँ पेटेंट लेती हैं, इनके पास रिसर्च सेंटर रहते हैं, आर एन डी, दवाइयों की खोज करते हैं वहाँ पर साइंटिस्ट। और जब कोई नई दवाई मिलती है तो पंद्रह से बीस साल तक बहुत बनाते हैं दवाई और बेच के अच्छा पैसा कमाते हैं दबा के, ठीक है। और गवर्नमेंट पेटेंट देने का काम करती है, हमारी भारत सरकार पेटेंट देगी यदि किसी भारतीय नागरिक ने कुछ खोज की है तो, ठीक है। और वो दूसरे देशों में भी पेटेंट के लिए चाहे तो अप्लाई कर सकता है। तो ये है भैया आपका पेटेंट, ठीक है। तो इसके फायदे भी है, है ना। इसका एक एग्जाम्पल है, जैसे बासमती राइस मैंने आपको बताया, उन्नीस में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने बासमती राइस पे पेटेंट ले लिया था। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने भारत में अ, भारत ने कंप्लेंट की, भारत ने अपनी बात उठाई कि भाई बासमती राइस हमारा है, तो फिर बासमती राइस भारत का हो गया। चावल बनाओ, खीर बनाओ, मस्त खाओ पियो मजे करो। कॉपीराइट क्या होता है, साठ साल के लिए दिया जाता है। कॉपीराइट किस पे मिलेगा? ड्रामा पे मिलेगा। कोई डांस की आपने स्टेप बना ली, माइकल जैक्सन, है ना, माइकल जैक्सन डांस के फील्ड का बादशाह, बेताज बादशाह है। ऐसा डांस करता था, लोग कहते थे कि भाई इधर लाइट की बटन चालू की कि उधर बिस्तर पे मिलता था वो, इतना तेज डांस करता था माइकल जैक्सन। तो आपने हो सकता है कोई ऐसी डांस की स्टेप बनाई है जो दुर्लभ है, है ना। तो वो उस पर आप पेटेंट ले सकते हो। आपने कोई ड्रामा ड्रामा लिखा है, नाटक लिखा है आपने, जैसे शेक्सपियर नाटक लिखते हैं, ऐसे आपने कोई शानदार नाटक लिख दिया, कोई पोयम लिख दिया आपने, कोई म्यूजिक कंपोज कर दिया, कोई गाना लिख दिया, कोई कोई भी आर्टिस्टिक काम कर दिया आपने, कोई पिक्चर बना लिया आपने, सिनेमेटोग्राफी कर लिया आपने, सिनेमेटोग्राफी होती है ना, पिक्चर बना डाली आपने, कोई फोटोग्राफ ऐसी खींच डाली कि साहब क्या बताएँ, वो फोटो दुनिया में कहीं नहीं, आप ही ने गलती से खींच ली, कुछ ऐसी घटना घट रही थी और वो आप ही ने देखी और वो फोटो आपने खींच ली, तो उसको भी आप कॉपीराइट करवा सकते हो। मतलब वो फोटो फिर और कोई आपकी परमिशन के बिना यूज नहीं करेगा, नहीं तो कॉपीराइट का नोटिस चला जाएगा उसके पास। कंप्यूटर में आपने कुछ ऐसा काम जनरेट किया है तो उसको आप कर सकते हो, है ना। साउंड आप कॉपीराइट करवा सकते हो, है ना, कॉपीराइट ले सकते हो साउंड पे। तो ये सारी चीजें हैं बेटा, आपके पेटेंट में ही आती हैं ये, है ना, इंपॉर्टेंट। आप कुछ नया ढूंढना शुरू कर दो, अपने दिमाग का उपयोग करो, क्रिएटिविटी से कुछ नया ढूंढ के बताओगे सब लोग। मैं पैंतालीस दिन का समय दे रहा हूँ, कोई ऐसी चीज सर्च करो जो इस दुनिया में कोई ना जानता हो, केवल आप जानते हो, मेरे को बता देना फिर, ठीक है। तो मैं पेटेंट ले लूँगा, है ना। आप लोग पेटेंट लो, ठीक है, किसी न किसी चीज पे पेटेंट लेना है आपको। ओके, जीआई टैग के एग्जाम्पल याद रखना आप बेटा, चंदेरी साड़ी, है ना, चंदेरी साड़ी, बनारसी साड़ी, ठीक है, और अ, कोल्हापुरी चप्पल, दार्जिलिंग की चाय बड़ी फेमस है, और वाइन, कैलिफोर्निया की वाइन बड़ी पॉपुलर है। है क्या हमारे बीच में कोई अल्कोहलिक, कोई शौकीन नहीं है? सिल्क, है ना, कांचीपुरम का सिल्क बड़ा फेमस है। तो ये सब इनको जियोग्राफिकल टैग मिला हुआ है बेटा, दस साल के लिए दिया जाता है ये, फिर इसका रिन्यूअल हो जाता है, ठीक है। तो ये सब है बेटा। और कुछ आपने देखा होगा पंच लाइन, पंच लाइन पे भी लोगों का कॉपीराइट रहता है, जैसे ठंडा मतलब कोका कोला, ठंडा बोले तो कोका कोला आता है ना, ठंडा मतलब कोका कोला। देश की धड़कन हीरो होंडा, देश की धड़कन हीरो होंडा। कंपनी ने इतनी मार्केटिंग करके रखी है कि गाड़ी बोले फोर व्हीलर तो मारुति का ही नाम आता है साहब। वो तो हनुमान जी है नहीं अभी, नहीं तो बोल देते मेरा नाम कैसे यूज किया, मैं पवन पुत्र हनुमान हूँ, मेरा दूसरा नाम है मारुति, मुझसे आप परमिशन लेके ही मेरा नाम यूज करें। हनुमान जी केस ठोक देते अभी, पर क्या पता कहाँ है वो। ऐसा कहते हैं कि अभी भी हमारे बीच में ही है, कलयुग के देवता है हनुमान जी, पूजा किया करो बेटा, वही आपका बेड़ा पार कर सकते हैं ना। उन्होंने राम जी को लंका पार <laughs> लंका पहुँचा दिया था, तो आप लोग को भी वो डिप्लोमा पार करा देंगे, ठीक है। देश की धड़कन हीरो होंडा, ठीक है। तो ये है बेटा आपका कॉपीराइट। कुछ समझ में आ रहा है आपको? हम्म। आगरा का पेठा खाया आपने? हम्म।
हैदराबादी बिरयानी। <laughs> है ना। तो ये सब बेटा वहाँ की जियोग्राफिकल विशेषताएँ हैं, है ना, भौगोलिक संकेत है जो उस जगह को थोड़ा सा यूनिक बनाते हैं और स्पेसिफाई करते हैं कि वाह, हैदराबादी बिरयानी साहब, taste of city Hyderabad, city of orange Nagpur. Nagpur के संतरे बड़े मीठे हैं, है ना। खाए हो आप लोग नागपुर के संतरे किसी ने? हम्म। हाँ, जैसे आपका Indore, mini Mumbai of MP, mini Mumbai of MP के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ऐसा है जीआई टैग को लेके कभी कभी स्टेट के बीच में डिस्प्यूट हो जाता है है ना। एक स्टेट कहती है नहीं साहब ये हमारा है, ये सफेद प्याज तो हमारा है, महाराष्ट्र वाले बोलते, एमपी वाले बोलते नहीं साहब सफेद प्याज हमारा है, प्याज के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये है बेटा आपका भौगोलिक संकेत जीआई टैग, ठीक है। तो आपको समझ में आया कि भाई ये पेटेंट क्या होता है, ये आपको एक लीगल राइट देगा, आप लीगली क्लेम कर सकते हो, है ना। आपका राइट हो जाएगा, आपका अधिकार हो जाएगा, ठीक है। आप किसी को कह सकते हो कि नहीं ये चीज मेरी है, तो ये आपको देता है पेटेंट, एक्सक्लूसिव आपको राइट्स देता है। आप इसको कोर्ट में चैलेंज कर सकते हो, कोर्ट के थ्रू नोटिस भिजवा सकते हो, किसी से आप मुआवजे की जो, मतलब उस उससे कह सकते हो कि नहीं आप मुझे इतना पैसा दो, आपने मेरा ट्रेड नेम यूज किया है, आपने मेरी कोचिंग का नाम यूज किया, मेरी कोचिंग रजिस्टर्ड है, आपने मेरी कोचिंग का नाम मुझसे बिना पूछे क्यों यूज किया, मुझे दस लाख रुपए चाहिए, ऐसा नोटिस भेज सकते हो, है ना। तो या तो फिर वो नाम हटाएगा, या तो फिर आपको दस लाख रुपए देगा, ठीक है। तो ये है आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, ठीक है। तो कभी नागपुर जाओ तो संतरे खाना, कश्मीर जाओगे तो वहाँ क्या करोगे, कश्मीर का कारपेट बड़ा फेमस है, कालीन। एक वक्त था कि हम विदेशों में कालीन भेजते थे, भारत में कालीन बहुत अच्छी क्वालिटी का बनता है। तो कश्मीर का जो कारपेट है बेटा बड़ा फेमस है वो, विश्व स्तरीय डिमांड थी उसकी, एक वक्त था। कभी नागपुर जाओ तो संतरे जरूर खाना, बगीचे में जाके ताजे संतरे, ठीक है। नागपुर के संतरे बड़े फेमस है। और हैदराबाद जाओगे तो बिरयानी खाना, जो लोग नॉनवेज खाते हैं, ठीक है, और जो नहीं खाते वो और कुछ खा लेना, सब कुछ टेस्टी मिलता है हैदराबाद में, ठीक है। केएफसी का चिकन, है ना, केएफसी भी तो एक ब्रांड है, ठीक है। केएफसी हुआ आपका, मारुति, होंडा, ये सब ब्रांड है बेटा, बहुत बड़े बड़े ब्रांड है ये सब, ये इस नियम का पालन करते हैं ये लोग, ठीक है। इनके अपने ट्रेडमार्क है, ट्रेड सीक्रेट है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब दवाइयों के मामले में बेटा ऐसा है कि आपने देखा होगा, एक होती है जेनरिक मेडिसिन, एक होती है इथिकल मेडिसिन। तो इथिकल मेडिसिन वो होती है जिसका पेटेंट रहता है, और जेनरिक मेडिसिन वो जो पेटेंट से बाहर आ गई, कद्दू कट गया सब में बढ़ गया, पेटेंट खत्म हुआ, हर कंपनी ने दवाई बनाना शुरू कर दिया।
समझ रहे हो बात को? जेनरिक मेडिसिन क्या है, कोई भी कंपनी बना लेगी। फाइजर ने मेहनत की, सन, सन फार्मा ने मेहनत की, रेनबेक्सी ने मेहनत की, लुपिन में मेहनत की, तो इनने मेहनत करके जो मॉलिक्यूल बनाया था बेटा, तो इसको बीस साल तक यही लोग बनाते हैं। पर होता क्या है, भारत में डिमांड इतनी बढ़ जाती है, हमारी पॉपुलेशन तो आपको पता ही है, 140 करोड़ से भी ज्यादा हो, हो गई होगी अभी तक तो। कोविड के टाइम पे और कोई काम तो हुआ नहीं, पॉपुलेशन बढ़ाई है लोगों ने बैठ के घर पे, ठीक है। तो हम लोग नंबर वन पे है पॉपुलेशन के मामले में। आपको पता है अभी जनगणना हो नहीं पाई है कोविड की वजह से। जनगणना होने दो, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ भारत नंबर वन पे आ जाएगा, चाइना को पीछे छोड़ देगा भारत। ठीक है, क्योंकि भारतीय एक ही काम करने में एक्सपर्ट है, पॉपुलेशन बढ़ाने में। इसके अलावा उनको और दूसरा काम कुछ ज्यादा आता नहीं है, ठीक है। तो अभी जनगणना होगी और भारत नंबर वन पे आएगा, फिर आप कहना भारत नंबर वन पे आता है पॉपुलेशन के टर्म्स में, ठीक है। अभी 2020-21 में होने वाली थी जनगणना, 10 साल में एक बार होती है। लॉर्ड मेयो के काल से शुरू हुई थी जनगणना, हर 10 साल में गिना जाता लोगों को, जानवरों को भी गिना जाता है कि भाई देश में कितने लोग हैं, कितने जानवर है, पशुधन कितना है हमारे पास, है ना। गिनती जरूरी है कि नहीं कि भारत में कितने लोग रह रहे हैं, बूढ़े कितने हैं, महिलाएँ कितनी है, पुरुष कितने हैं, है ना, जेंडर रेशियो क्या है, ये सब पता होना चाहिए भारत सरकार को, और हमको भी पता होना चाहिए क्योंकि हम देश के नागरिक हैं। हमारा भी सामान्य ज्ञान बहुत कमजोर है, तो हमको हमारे दिमाग को विकसित करने की जरूरत है। रोज दो चार पेज पढ़ा करो बेटा, इससे आपका दिमाग विकसित होगा। जो इंसान दो चार पेज रोज पढ़ते रहता है उसका दिमाग कभी बूढ़ा नहीं होता। हो सकता है शरीर से बूढ़ा हो जाएगा लेकिन दिमाग कभी बूढ़ा नहीं होगा उसका। तो चार पेज प्रतिदिन पढ़ा करो। अभी तो आप स्टूडेंट हो, स्टूडेंट को तो पढ़ना ही चाहिए, स्टूडेंट को तो चार क्या चालीस पढ़ना चाहिए। पर जब आप स्टूडेंट नहीं भी रहोगे तो चार पेज प्रतिदिन पढ़ो, आधा घंटा प्रतिदिन व्यायाम करो। व्यायाम करोगे तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, पढ़ाई करोगे तो आपका दिमाग स्वस्थ रहेगा, अच्छा सोचोगे तो आपके जीवन में अच्छी घटनाएँ घटेंगी, अच्छे लोगों को आप अपने जीवन में आकर्षित करोगे। तो हमेशा सकारात्मक सोचो, ठीक है, और जीवन में बहुत आगे बढ़ो, तरक्की करो। आपकी तरक्की समाज की तरक्की है, समाज की तरक्की हमारे डिस्ट्रिक्ट की तरक्की है, डिस्ट्रिक्ट की स्टेट की है, और स्टेट की तरक्की हमारे देश की तरक्की है। और देश यदि जब तरक्की करेंगे तो पूरी दुनिया में तरक्की होगी, ठीक है। तो इसी भाव के साथ आज हम यहाँ पर ये लेक्चर समाप्त करते हैं। मैं आशा करता हूँ आप लोग को कुछ समझ में आया होगा। मैं बहुत अनुग्रहित हूँ कि आपने मुझे ध्यानपूर्वक सुना, ठीक है। कल मिलते हैं बेटा, बाय।